अजमेर में लगातार बारिश का सिलसिला जारी है लेकिन टाटा पावर कंपनी द्वारा ला परवाही बरफते हुए कई इस्तानों पर बिजली की डीपी बड़े हाथ से को दावत दे रही है अजमेर के बिजली वैवस्ता समाल रही टाटा पावर कम्पने द्वारा लगाई गई अलग-अलग इस्थानों पर डीपी खुली है और ऐसे में बारिश के मौसम को ध्यान में रखते हुए करंट के संभावना बढ़ रही है शेत्रवासियों का कहना है कि इसके शिकायत कई बार टाटा पावर के प्रतिनीधियों को की गई लेकिन अब तक कोई सुनवाई नहीं की गई है शहर के अलग-अलग स्थानों पर डीपी में गेट नहीं है या फिर वैख खुले हैं और करंट डौड रहे हैं तार कभी भी हाथ से को दावत दे सकते हैं ऐसे में जल्द से जल्द इसके निस्तारण को लेका टाटा पावर के प्रतिनीधियों को सोचना चाहिए और डीपी के गेट बंद करने की वैवस्ता की जानी चाहिए जिससे की पानी भणने पर लोग वे आवारा जानवर करेंट की चपेट में ना सके माल अच्पी मेडिकर स्टोर जी ब्लोग वेशाली नगर माकडवाली रोड में रोड पे यह टाटा पावर का डीपी पिछले दस दिन जग खुलावा पड़ा है इसमें दो तीन बार शेकायत कर चुकों मैं खुद बगर अभी तक किसीने सोधने की है को बीकिसी का अंगा इनसान गातों भी जाएगा और जानवर अगर मुझ डालता है वो भी जाएगा और पावर्फल डीपी है इत्ता पावर इसके इनदर कोई आठ डालते तुरंट इसको नुक्सानी होगा तो मैं शिकायत भी कर चुक हो मगर सुध लेने लोग कोई मांसुन तो डेली बर्साद आ रही है पानी दो इसके इंदर जाता ही है मगर इसकी सूद लेने वाला भी तो कोई है नहीं तीन-चार पर शेकाइट कर चुका हूं में इसकी मोहन फॉली महाल अच्छी मडेकर से हमारे परिसानी यह है यह चाता पावर वाला आते हैं इसको खुला छोड़ जाते हैं कोई भी बच्चा है गाई है बड़े बुजरों कोई भी हाथ देले या करेंट आ जाओ तो इसका जिम्हितार कौन होगा रोज इसको खुला छोड़ हम दيर सुझा जाते हैं तैयार करते हैं इसको और पीकाने स्वीट के पास में ईह पॉल और एसे करेंस खुला रहता है कि बार का यह जाता है झाल खोला नहीं चोड़ना चीन को फिर आते हैं फिर फिर खोड़ जाते हैं लोग ये लापर भाई बहुत ही भारी पढ़े गेश को लाइट बंढ भती है तो ये चलू करके ऐसे छोड़ जाते है इदर ख़बर की हो सत्यता, हो या ख़बर की अनकहिं दास था, होगी सच्चाई की वापसी SKV News सच्चाई की वापसी